Welcome back to Educid Juniors. तो WBJEE 2023 के अंदर आपका ranking methodology, exam pattern and syllabus आपका कैसा क्या रहने वाला है वही आप सभी के साथ डिटेल्स में शेयर करेंगे। एंड ये वीडियो ना करते हुए एंड तक देखो कि आपका कोई भी डाउट ना रहे। तो ऐसे वीडियो आपको मिलता रहेगा मेरे चैनल पर, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले। सब्सक्राइब करने के साथ साथ और नोटिफिकेशन बटन भी ऑन करके रखना कि आपको मेरे चैनल का सभी वीडियो मिल पाए। तो चलो फिर आज का टॉपिक है उसको और चलते हैं। तो एट फर्स्ट आप सभी को दिखाएंगे पेपर एंड रैंकिंग। तो यहाँ पर अगर आप देखते हो तो आप सभी के लिए दोनों पेपर रहता है, एक आपका पेपर वन एंड और एक रहता है आपका पेपर टू। तो पेपर वन में आपका सिर्फ मैथमेटिक्स रहता है, पेपर टू में आपका फिजिक्स एंड केमिस्ट्री बोथ रहता है। पेपर वन और आपका हंड्रेड मार्क्स कैरी करता है, पेपर टू में आपका हंड्रेड मार्क्स कैरी करता है एंड टोटल मिलाकर आपका टू हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होता है। तो अगर आप paper one and paper two both के लिए एग्जाम देते हो तो फिर जाकर आपको जनरल मेरिट रैंक भी मिल, मिलेगा एंड इसके साथ साथ आपको जो है पीएमआर और फार्मेसी मेरिट रैंक भी मिलेगा। तो ये आपका एट फर्स्ट नंबर पॉइंट हो गया। Then आपका बी नंबर पॉइंट पर जो आता है, अगर आप सिर्फ पेपर टू के लिए एग्जाम अपियर करते हो तो फिर जाके आपको सिर्फ पीएमआर मिलेगा, तो वो आपका फार्मेसी मेरिट रैंक हो गया। इसके बाद अगर आप पेपर वन के लिए सिर्फ अगर आप अपियर होते हो WBJEE 2023 में तो आपको कोई भी रैंक नहीं मिलेगा, आपको जीएमआर भी नहीं मिलेगा, आपको पीएमआर भी नहीं मिलेगा। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो इसके बाद अगर आप Question Pattern देखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको category one, category two and category three बोलकर तीनों डिवाइडेशन देखने को मिलेगा हर एक सब्जेक्ट पे। तो मैथमेटिक्स अगर आप एट फर्स्ट देखते हो तो यहाँ पर आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी रहेगा कैटेगरी वन में एंड हर एक क्वेश्चन आपका वन मार्क करके कैरी करेगा एंड टोटल मिलाकर आपका टोटल फिफ्टी मार्क्स रहेगा। अगर आप कोई भी क्वेश्चन पर गलती कर देते हो यहाँ पर तो आपका one by four negative marking रहेगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका ओनली वन ऑप्शन करेक्ट होगा category one and category two में आपका जो होगा ओनली वन ऑप्शन करेक्ट, मतलब आपको एक ही ऑप्शन चूज करना होगा, आप एक से ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पर चूज नहीं कर सकते हो, ये एट फर्स्ट ध्यान रखना। तो यहाँ पर अगर आप कोई भी क्वेश्चन पर गलती कर देते हो तो फिर जाकर आपका कैटेगरी वन में वन बाई फोर करके नेगेटिव मार्किंग रहेगा एंड कैटेगरी टू में आपका हाफ करके नेगेटिव मार्किंग रहेगा। तो कैटेगरी टू में अगर आप टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन देखते हो तो यहाँ पर आपका फिफ्टीन नंबर ऑफ क्वेश्चन रहता है एंड फिर जाके अलग जितने भी सर आपके साथ क्राइटेरिया शेयर किया वो आपका यहाँ पर एप्लीकेबल है। Then अगर आप कैटेगरी थ्री देखते हो तो यहाँ पर आपका more than one option correct, मतलब आप यहाँ पर आपका यहाँ पर एक से भी ज़्यादा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। तो यहाँ पर अगर आप सभी ऑप्शन को सही से चूज कर लेते हो तो फिर जाकर आपको टू मार्क्स मिलेगा, अदरवाइज आप जितना परसेंटेज करके सही करोगे उतना परसेंट के ऊपर आपका जो है यहाँ पर मार्किंग होगा एंड यहाँ पर आपका कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो यहाँ पर आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन टेन आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप more than one option choose करने के टाइम पर कोई भी एक ऑप्शन रॉन्ग चूज कर लिया तो आपका जो क्वेश्चन अटेम्प्ट वो आपका रॉन्ग हो जाएगा एंड आपको जो है जीरो मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है। एंड यहाँ पर आपका मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री ऐसे ही करके आप जो है नंबर डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हो। एंड फिजिक्स केमिस्ट्री टोटल मिलाकर आपका हंड्रेड मार्क्स एंड मैथमेटिक्स में आपका हंड्रेड एंड टोटल मिलाकर आपका टू हंड्रेड मार्क्स का जो है WBJEE का एग्जाम होता है। देन यहाँ पर आपका जो है स्कोरिंग मेथोडोलॉजी जो मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया है यहाँ पर, तो वही सारी चीज़ यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, तो आप लोग जो है इसको अच्छे से देख सकते हो। तो यही बस आप सभी के साथ डिटेल्स में शेयर कर दिया। एंड इसके बाद यहाँ पर अगर आप एलिजिबिलिटी एंड एकेडमिक क्वालिफिकेशन देखना चाहते हो तो एट फर्स्ट आपका एलिजिबिलिटी जो रहना चाहिए कि citizenship application must be a citizen of India और ओसीआई, तो आपको ओसीआई कैंडिडेट और इंडिया का सिटीजन सिटीजन होना ही चाहिए, फिर जाके आप जो है WBJEE के लिए अप्लाई कर सकते हो। बी नंबर पर आपका जो है कि आपको आपका ten plus two equivalent examination already pass कर लेना चाहिए और अदरवाइज आपको करंट ईयर में अपियर होना चाहिए, फिर जाके आप जो है WBJEE के लिए अपियर कर सकते हो। एज रेस्ट्रिक्शन अगर आप देखते हो तो आपका जो लोअर एज लिमिट होना चाहिए वो आपका सेवनटीन ईयर्स होना चाहिए एंड एज ऑन आपका thirty first December two thousand twenty three, तो यहाँ पर आपका टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है क्योंकि आपका लास्ट ईयर का इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, तो यहाँ पर आपको टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री आपका आ, हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। एंड यहाँ पर आपका कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है, बट आपका जो आपका degree level of marine engineering course है वहाँ पर आपका अपर एज लिमिट 25 ईयर्स आपका अपर एज लिमिट दिया गया है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। अदर्स कोई कोई भी कोर्स के लिए आपका अपर एज लिमिट नहीं है। देन आपका एकेडमिक क्राइटेरिया फॉर एडमिशन अगर आप देखते हो तो एकेडमिक क्राइटेरिया में यहाँ पर अगर आप इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी कोर्सेज के लिए देखना चाहते हो तो यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट्स रहना चाहिए जनरली वो आपका है कि physics and mathematics along with chemistry और बायोटेक्नोलॉजी और बायोलॉजी और computer science और computer application on technical vocational subject as compulsory subject with individual pass marks in both theory and practical wherever applicable. तो यहाँ पर आपको समझने में आ गया होगा कि यहाँ पर क्या बोला है कि फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स आपके लिए रहना ही होगा एंड इसके साथ साथ और एक सब्जेक्ट जिसके अंदर आपका केमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी और अदर्स यहाँ पर जो सब्जेक्ट्स का नाम लिखा हुआ है उसके अंदर कोई भी एक रहना चाहिए। एंड फिर जाके आपका यहाँ पर जो परसेंटेज क्राइटेरिया है कि आपका जो ten plus two equivalent examination है वहाँ पर अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स रहना ही चाहिए। एंड इसके साथ साथ आप अगर कोई भी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका फोर्टी परसेंट मार्क्स रहना चाहिए। आपका ऊपर का जो तीनों सब्जेक्ट आपके लिए एप्लीकेबल है वो तीनों सब्जेक्ट मिलाकर। एंड इसके साथ साथ आपका जो इंग्लिश में मार्क्स होना चाहिए ten plus two equivalent examination में वो आपका थर्टी परसेंट मार्क्स रहना चाहिए। एंड आपका बोर्ड सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज होना चाहिए। एंड इसके बाद अगर आप general criteria for admission to pharmacy courses देखना चाहते हो तो यहाँ पर आपका ten plus two equivalent examination पर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री एंड इसके साथ साथ आपका मैथमेटिक्स और बायोलॉजी आपका कंपलसरी सब्जेक्ट रहना चाहिए एंड हर एक सब्जेक्ट में आपका पास मार्क्स रहना चाहिए। एंड सेम आपका जो परसेंटेज क्राइटेरिया है आपका तीनों सब्जेक्ट मिलाकर वो आपका सेम एज जो मैंने पहले ही बता दिया।
एंड वहाँ पर आपका जो सेम था यहाँ पर भी आपका सेम ही एप्लीकेबल है। एंड आपका बोर्ड कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से आपका जो रिकॉग्नाइज होना चाहिए। बट यहाँ पर आपका और एक जो है पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप अगर national institute of opening schooling और ओपनिंग स्कूल सिस्टम से अगर आप पढ़ाई करते हो तो फिर जाके आप जो है बी फार्म कोर्स के लिए अप्लाई एप्लीकेबल नहीं हो और अप्लाई नहीं कर सकते हो, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। एंड इसके साथ साथ यहाँ पर आपको दो एक यूनिवर्सिटी का जो अलग सा क्राइटेरिया है वो भी आप सभी के साथ डिटेल्स में शेयर कर देते हैं। देखो at first university of Calcutta का जेएफटी छोड़कर अदर्स कोर्स के लिए एट फर्स्ट बता देते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री आपके लिए कंपलसरी सब्जेक्ट होना ही चाहिए। एंड वो तीनों सब्जेक्ट पर आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स रहना ही चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर, और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर जाकर आपका फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाएगा वो तीनों सब्जेक्ट मिलाकर। एंड आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करो या फिर रिजर्व कैटेगरी से, आपके लिए थर्टी परसेंट मार्क्स लाएगा इंग्लिश पर। ये इसके बाद अगर आप जे एफ टी कोर्स के लिए देखते हो तो यहाँ पर आपको जो आपका ten plus two equivalent examination था वहाँ पर आपका मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स कंपलसरी होना ही तो होगा। एंड इसके साथ साथ केमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी और बायोलॉजी में से कोई एक सब्जेक्ट कंपलसरी होना होगा। एंड तीनों सब्जेक्ट मिलाकर आपका जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाएगा and fifty five percent for reserve category. And यहाँ पर भी आपका इंग्लिश मार्क्स सेम आपका थर्टी परसेंट लाएगा। यहाँ पर अगर आप Jadavpur यूनिवर्सिटी के का जो engineering technology and pharmacy course के लिए देखते हो तो यहाँ पर आपका जीएमआर का बेसिस में ही, मतलब इंजीनियरिंग जो आपका रैंक रहता है उसका बेसिस में ही आपका इंजीनियरिंग एंड फार्मेसी बोर्ड के लिए जो है आपका एडमिशन होता है। फार्मेसी कोर्सेज के लिए Jadavpur यूनिवर्सिटी में आपका पीएमआर नहीं देखा जाता है, तो इसको आप एट फर्स्ट ध्यान रख लो कि पीएमआर का बेसिस में आपका Jadavpur यूनिवर्सिटी में फार्मेसी एडमिशन नहीं होता है, ये एट फर्स्ट आपको समझ लेना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप Eligibility Criteria देखना चाहते हो तो देखो यहाँ पर आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स आपके लिए कंपलसरी सब्जेक्ट होना ही चाहिए। एंड ये तीनों सब्जेक्ट मिलाकर अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो ये तीनों सब्जेक्ट मिलाकर आपका एग्रीगेट जो आपका रहना चाहिए वो आपका सिक्सटी परसेंट होना ही चाहिए। एंड अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर जाकर आपका फोर्टी परसेंट रहना ही चाहिए। एंड यहाँ पर आपको और एक बात ध्यान रखना है कि मैथमेटिक्स में पार्टिकुलरली अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो फिर जगह आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स रहना चाहिए। एंड अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो मैथमेटिक्स में आपका फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स रहना चाहिए। And for general and reserve both category के लिए आपका इंग्लिश में थर्टी परसेंट मार्क्स रहना ही चाहिए। तो यही बस आपका Eligibility Criteria है। एंड आर्किटेक्चर कोर्स के लिए अगर आप देखते हो तो यहाँ पर आपका ten plus two equivalent examination में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स आपका कंपलसरी होना ही चाहिए। एंड मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका रहना ही चाहिए आपका जनरल कैटेगरी के लिए। एंड आपका रिजर्व कैटेगरी के लिए थर्टी सेवन परसेंट मार्क्स रहना ही चाहिए। एंड इसके साथ साथ अगर आप आर्किटेक्चर कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो फिर जाके आपके लिए नाटा क्वालिफाई करना ही होगा, आपके लिए नाटा क्वालिफाइड स्कोर कार्ड लाएगा अगर आप WBJEE के थ्रू Jadavpur यूनिवर्सिटी में आर्किटेक्चर कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो फिर।
तो एंड यहाँ पर आपको अलग और भी यूनिवर्सिटीज़ के लिए यहाँ पर आपको अलग अलग करके Eligibility Criteria मालूम हो जाएगा, मतलब जो आपका Academic Criteria है। तो ये सब कुछ आप जो है अच्छे से चेक कर लेना एंड इसका एक लिंक आप सभी के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर देंगे। तो ये आपका Eligibility Criteria भी हो गया। इसके बाद अगर आप Syllabus जानना चाहते हो तो आप अगर एन सी ई आर टी बेस्ड पढ़ाई कर लेते हो तो फिर जाके आपका Syllabus हो जाएगा। एंड इसके साथ साथ आपको कैसे प्रिपरेशन करना है, आपका लास्ट फोर मंथ्स का स्ट्रेटजी करना कैसा होना चाहिए एंड इसके साथ साथ आपका जादवपुरियन का कैसा स्ट्रेटजी रहता है उसके ऊपर भी हम बहुत सारा वीडियो लाएंगे। तो ये जो चैनल है आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड अगर आपको कोई भी आ, वीडियो का ज़रूरत हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसका ऊपर भी वीडियो लाने का कोशिश करेंगे। एंड यहीं पर आपको प्रिपरेशन टिप्स के ऊपर बहुत सारा वीडियो मिलता रहेगा एंड जादवपुरियन के साथ आपका इंटरव्यू सेशन भी चलेगा, तो उसका भी वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। एंड अगर आपको फिर भी आ, जो है Syllabus डिटेल्स में जानना है तो फिर जाके आपको आ, यही जो पीडीएफ आप सभी के साथ शेयर कर रहा था इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, वहीं पर आपको जो है डिटेल्स में मिल जाएगा। तो इसका एक लिंक आप सभी के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देंगे, तो ऑलरेडी बोल दिया है, तो वहीं से आप जो है इसको ईजिली चेक कर सकते हो। एंड बहुत सारा वीडियो हम लाएंगे जो है फ्यूचर में, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। सब्सक्राइब करने के साथ साथ और नोटिफिकेशन बटन भी ऑन करके रखना कि आपको मेरे चैनल का सभी वीडियो मिल पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, टेक केयर, बाय।